गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो bank nifty के अंदर हमें काफ़ी अच्छा गैप अप नजर आ रहा है। तो ऐसे गैप अप के बाद हम कैसे काम कर सकते हैं? देखिए यहाँ पर मार्केट के अंदर बायर बैठे थे, यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट के आसपास क्लोज दिया था, तो यहाँ पर भी मार्केट के अंदर बायर बैठे थे और अपर साइड यहाँ पे डायरेक्ट एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं है। तो मार्केट के अंदर हम क्या कर सकते हैं, सेलिंग साइड के सेटअप को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। हाँ, थोड़ा गैप अप ज़्यादा है तो खतरा तो बना रहेगा, लेकिन nifty में जो गैप अप है वो काफ़ी अच्छा है। अगर ऐसा कुछ गैप अप bank nifty में मिलता है तो हमारे लिए ज़्यादा बेटर काम कर पाता मार्केट। खैर कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अभी भी हम यहाँ पे सेलिंग साइड का ही मार्केट के अंदर सेटअप आइडेंटिफाई करेंगे nifty के अंदर भी। और अगर बाई चांस ज़्यादा ही ऊपर जाना शुरू कर देता है फिर तो मैं वेट कर सकता हूँ, अदरवाइज़ करना तो मुझे सेलिंग है मार्केट के अंदर। जस्ट वेट करें ओपन होने का, उसके बाद हम ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पे हम पोजीशन बनाने वाले हैं, चलो जल्दी शुरू करते हैं। यहाँ पे बात बनेगी नहीं क्योंकि कोई बड़ा मोमेंटम मैं भी यहाँ पे एक्सपेक्टेड नहीं कर रहा हूँ, छोटा मोमेंटम हम, हम यहाँ पे एक्सपेक्टेड करें कि एक छोटा सेलिंग आएगा, उसके अंदर हमारा टारगेट वगैरह मिल जाना चाहिए हमें। तो उसके बाद मार्केट में भी कुछ अलग मोमेंटम करना शुरू करें। 900 क्वांटिटी हम सेकंड पोजीशन बनाएंगे, ठीक है। ज़्यादा लॉस नज़र नहीं आना चाहिए, अगर ज़्यादा लॉस नज़र आता है तो कहीं ना कहीं वैसे ही पोजीशन हमारा गलत हो जाएगा। अब अपना nifty भी ठीक ठाक जगह पे आया हुआ है, तो इसके अंदर भी अपना पुट का ट्रेड बनाएंगे। 900 क्वांटिटी यहाँ पर बाय कर लेते हैं, ठीक है। तो अभी मार्केट के अंदर अपना 8000 10000 के राउंड प्रॉफिट नज़र आ रहा है। बात कर लेते हैं कि मार्केट के अंदर हमने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाए। तो सबसे पहले तो देखते हैं मोमेंटम अच्छा आ रहा है तो पहले मैं टारगेट वगैरह बुकिंग कर लेता हूँ। टारगेट तो इतना जल्दी नहीं मिल पाएगा अगर मार्केट थोड़ा बहुत, देखिए मैंने पोजीशन क्यों बनाया वो आपको समझा देता हूँ। अब हमें ये नज़र आ रहा है कि मार्केट नहीं हुआ था gap up open. Gap up open होने के बाद हमें देखना होता है कि कहाँ पर एसएल वगैरह हमें मिल सकते हैं और कहाँ पे हमें नहीं मिलेंगे। मिल सकते हैं और नहीं मिलेंगे, दोनों बातें हमें पता होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए मार्केट ऊपर गया था तो ऐसे मोमेंटम में यहाँ पे भी बाय किया होगा, यहाँ पे भी किसी ने बाय किया होगा। जब मार्केट ने सपोर्ट के आसपास क्लोजिंग दिया, यहाँ पर भी काफ़ी लोगों ने बाय वगैरह करके छोड़ दिया होगा कि मार्केट ऊपर ओपनिंग दे सकता है। उसके बाद ओपनिंग तो उन्हें मिल गया, उनके लिए अच्छी बात हो गई। लेकिन मार्केट में देखिए अपर साइड यहाँ पे डायरेक्ट एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं थे। दूसरी बात, मान लेते हैं कि मार्केट को यहाँ से कंटिन्यू ऊपर जाना है, एक बार के लिए मान भी लेते हैं, तब भी मार्केट क्या करता है, यहाँ पे जो बायर बैठे होते हैं ना, इनको वार्निंग देने के लिए आता है, ताकि मार्केट में ये जो भी बाइंग के पोजीशन बना के बैठे हैं वो एग्जिट ले लें। इसीलिए मार्केट के अंदर क्या करते हैं कि अपर साइड डायरेक्ट एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं है, लेकिन नीचे कहीं ना कहीं बायर बैठे हैं, इनको वार्निंग देने के लिए, इनको डराने के लिए मार्केट डेफिनेटली नीचे आ सकता है। और ऐसे ऐसे करके काफ़ी बार तो इनको टारगेट भी कर देता है, क्योंकि इन्हें लगता है कि गैप ओपन हो गया, चलो आराम से बैठे रहते हैं, तो काफ़ी बार इनको टारगेट भी मार्केट कर लेता है। क्योंकि nifty में जो गैप अप था वो काफ़ी अच्छा था, इसमें कोई बड़ा गैप ओपन हुआ नहीं था, तो इसमें तो आराम से सेलिंग किया जा सकता था।
Bank nifty में ये खतरा इसलिए बना हुआ था क्योंकि गैप अप काफ़ी ज़्यादा था, तो इस सिचुएशन में हम ऐसे तो नहीं कर सकते थे कि डायरेक्टली ऐसा सोचना शुरू कर दें बायर को टारगेट करेंगे, लेकिन अगर सेलिंग आ रहा है तो फिर ये सोच सकते हैं कि मार्केट के अंदर इनको वार्निंग दे सकता है मार्केट, तो आराम से हमने सेलिंग किया। सेलिंग करने के बाद हम अपना देख लेते हैं कि पोजिशन में क्या चल रहा है। ट्वेंटी एट थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट चल रहा है। अभी तो काफ़ी मोमेंटम हमें चाहिए, मुझे लगा कि ऐसा कुछ मोमेंटम आएगा उसमें टारगेट वगैरह के आसपास पहुंच जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। तो कोई बड़ा सेलिंग तो अभी तो मैं नहीं सोच रहा हूँ कि कोई बड़ा सेलिंग आ जाए, गिर जाएगा, पता नहीं क्या हो जाए, वैसा कुछ तो नहीं है। लेकिन हाँ, इनको वार्निंग देने के लिए डेफिनेटली मार्केट नीचे आ सकता है, इसीलिए मैंने ट्रेड बनाया। अब देखिए ऊपर का ट्रेड कैसे बनाए, आप ये कह सकते हो सर यहाँ पे बायर प्रॉफिट में बैठे मार्केट इनको टारगेट नहीं कर सकता, लेकिन ऊपर तो एस एल ही अवेलेबल नहीं है ना, तो वो दिक्कत है। अगर थोड़े बहुत एसएल वगैरह मिलते तो मे बी हम सहारा ले लेते, ऊपर तो बिल्कुल भी एसएल नहीं थे और मार्केट गिर भी रहा था, तो गिरते हुए मार्केट में हमें पता है कि नीचे यहाँ पे बायर को वार्निंग देने के लिए, इनको टारगेट करने के लिए मार्केट नीचे आ सकता है। तो दोनों पास, दोनों ऑप्शन हमारे पास डाउन साइड के थे, तो कहीं ना कहीं हमारे सेलिंग करने का बेनिफिट मिल रहा है। और अभी अपना चल रहा है फिफ्टी वन थाउजेंड के राउंड। कल भी चला था, कल तो हमें कुछ नहीं मिला। कल तो देखिए मार्केट ने बड़ा ही गड़बड़ कर दिया था। यहाँ पे लॉस नज़र आया, लॉस नज़र आने के बाद उसके बाद गिर भी गया। मार्केट का पता नहीं होता, मार्केट जब चलता है ना तो समझ में नहीं आता। अभी हमें लग रहा है कि हमारा टारगेट बहुत अच्छा मिलेगा, लेकिन जब ऊपर चलना शुरू करेगा तब समझ में ही नहीं आएगा। लेकिन मुझे अगर प्रॉफिट नज़र आ जाता ना फिर मैं एडजस्ट हो जाता है, फिर दिक्कत नहीं होता। लेकिन प्रॉफिट जब नज़र नहीं आता तब मार्केट में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो जाता है, क्योंकि फिर लॉस के साथ लॉस चलता रहता है, फिर वो समझ में नहीं आता कि कहाँ पे एग्जिट लें या कहाँ पे एग्जिट ना लें। लेकिन जब मार्केट के अंदर प्रॉफिट नज़र आ रहा होता है तो तब वहाँ पे समझ में आता है कि हमें कहाँ पे एग्जिट लेना है, कहाँ पे एग्जिट नहीं लेना। तो पहले हम टारगेट की बात कर लेते हैं कितना रखने वाले हैं। एक लाख के आसपास अपना यहाँ पे टारगेट मिनिमम रहने वाला है। मिनिमम इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर मुझे कैंडल वगैरह लगा अच्छा कि बन रहा है तो फिर वाल, कल वाला भी हम अपना हिसाब किताब कर लेंगे मार्केट के साथ। और लगा कि कैंडल वगैरह अच्छा नहीं बन रहा है, मार्केट प्रॉफिट कम कर रहा है, मार्केट साइडवेज रह रहा है, तो फिर हम मार्केट से ज़्यादा बातें नहीं करें, फिर मार्केट को पता आपको कि मार्केट कुछ भी कर सकता है। तो अभी तो अपना सिक्सटी वन, सिक्सटी थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट नज़र आ रहा है। लॉस की बात करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि लॉस हम यहाँ पे नहीं लेने वाले। अब मार्केट के अंदर हम थोड़ा बहुत प्रॉफिट वगैरह ही बना के निकलेंगे, ठीक है। वो कम ज़्यादा तो देखिए मार्केट के ऊपर डिपेंड रहेगा, लेकिन लॉस लेने का अभी तो मेरा कोई प्लान नहीं है। अदरवाइज देखें मार्केट के अंदर अगर बाई चांस कोई कैंडल वगैरह बन ही जाता है तो हम क्या कर सकते हैं। तो अभी देखिए खतरा तो देखिए मुझे भी लग रहा है कि मार्केट के अंदर यहाँ पे सेलिंग आ चुका है, बायर को अच्छा वार्निंग वगैरह मिल चुक मिल चुका है, तो अब मार्केट ऊपर जा सकता है। लेकिन इसके भरोसे अब पोजीशन नहीं काटा जाता, क्योंकि पोजीशन में हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट नज़र आ रहा है। आपको ये लगता है सर हम अभी बुकिंग कर लें कि ये जो प्रॉफिट आपका जो भी नज़र आ रहा है फिफ्टी सेवन थाउजेंड के अराउंड, ये बुकिंग कर लें, उसके बाद दोबारा से पोजीशन को आइडेंटिफाई करें, ऐसा किया नहीं जा सकता, क्योंकि अभी मेरा जो माइंडसेट है वो कहीं ना कहीं पुट के अंदर काफ़ी ज़्यादा चला गया। अब अचानक से मैं ये नहीं कह सकता कि call में चले जाएं या फिर पुट में चला जाएं, और पुट में तो हम बैठे हैं तो ये आराम से यहाँ पे बैठे रहते हैं। तो अब मार्केट में तो देखिए पोजीशन को हैंडल किया जा सकता है, पोजीशन को ऐसे नहीं सोचा जा सकता कि यहाँ पे हम इस पोजीशन को काट लें और कॉल साइड में चले जाएं या फिर वेट करें, दोबारा से मार्केट में आइडेंटिफाई करें। वो फिर प्रॉफिट कम होगा तो माइंडसेट ज़्यादा ख़राब करेगा मार्केट। जब दोबारा से कोई आप पोजीशन बनाते हो, मान लेते हैं आपने ये बुकिंग कर लिया और टारगेट से पहले बुकिंग करके भाग गए, आपको लगा कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, रिट्रेसमेंट कर सकता है, तो आप बुकिंग करके भाग गए, तो जो आपका प्रॉफिट मार्केट दोबारा पोजीशन बनने के बाद कम करेगा ना, तो वहाँ पे आप उस पोजीशन को हैंडल नहीं कर पाओगे और ये समस्या काफ़ी बड़ी होती है। तो इसलिए जो पोजीशन चल रहा है उसको चलने देते हैं, ज़्यादा ही कम या ज़्यादा ही ऊपर नीचे करेगा तब हमें कुछ सोचना होगा। अभी तो आराम से छोटे मोटे ग्रीन कैंडल तो आपको झेलने पड़ेंगे। आप ट्रेडर हो, ट्रेडर की समस्या यही होती है कि वो झेल नहीं पाता और जो झेलता है वो मार्केट के अंदर पैसा बनाता है। तो अभी हम चलने देते हैं आराम से, सिक्सटी थाउजेंड अपना अच्छा प्रॉफिट चल रहा है और nifty तो कंटिन्यू सेलिंग में आ ही रहा है। Bank nifty भी आप आ ही जाएगा सेलिंग में, अब ज़्यादा वेट क्या करेगा। कल तो हालांकि परेशान कर दिया था, लेकिन आज के दिन ना करे तो काफ़ी अच्छा। कल देखिए मार्केट के अंदर हमने क्या गलती कर दिया था, कुछ ज़्यादा गलती नहीं हुआ था, थोड़ा सा मार्केट को हमने सही जगह ट्रेड में भी एंट्री गलत ले लिया था, जल्दबाजी कर लिया था। अगर यहाँ कहीं बनाते या फिर थोड़ा वेट करते तो कुछ अलग ट्रेड बन सकता था, लेकिन जब ट्रेड बनता है तो ऐसा लगता है कि यही सही है ट्रेड, उसके बाद पता लगता है कि नहीं ये सही नहीं था, ये तो गलत ट्रेड था, तो बाद में पता लगता है तो अलग बात होती है। अभी हमें ये लग रहा है कि सही है ये ट्रेड, लेकिन अगर बाद में गलत हो जाता है, प्रॉफिट कम हो जाता है, तो वो एक अलग कहानी रहेगी, उसका हमारे पास कोई रास्ता है नहीं। तो अभी तो आराम से हम चलने देते हैं, आराम से अच्छा प्रॉफिट मार्केट के अंदर चल रहा है, ज़्यादा प्रॉफिट वगैरह कम करेगा तब हम कुछ देख लें। अभी तो हमें कोई ज़्यादा दिक्कत मार्केट के अंदर नज़र आ नहीं रही। Forty five forty seven thousand के अराउंड प्रॉफिट नज़र आ रहा है, एक लाख के आसपास हम मार्केट के अंदर प्रॉफिट बुकिंग करने वाले हैं। हालांकि अभी प्रॉफिट अपना काफ़ी कम हो रहा है, कम हो रहा है, लेकिन प्रॉफिट में ये भी काफ़ी अच्छी बात है। तो आराम से बैठे रहो। पोजीशन केवल और किस लिए इसलिए बनाया था कि कहीं ना कहीं बायर को मार्केट टारगेट भी कर सकता है, इनको वार्निंग देने के लिए तो ज़रूर आ सकता है। मार्केट ने ऐसा तो कर दिया कि वार्निंग तो दे चुका है, अब हमें चाहिए कि एक टारगेट वगैरह भी मिल जाए तो बात हमारी बन जाएगी। तो अभी अपना thirty seven forty one thousand के राउंड चल रहा है और nifty भी गिर रहा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जब तक ये ब्रेकआउट वगैरह ना करे तब तक आराम से बैठे रहो। जब ब्रेकआउट वगैरह आ जाएंगे उसके बाद तो देखिए समस्या वगैरह हो सकती है। तो जस्ट देखते रहते थर्टी सिक्स थाउजेंड के राउंड अपना यहाँ पे प्रॉफिट नजर आ रहा है। तो यहाँ पे अपनी पोजीशन में सेवेंटी टू थाउजेंड के राउंड प्रॉफिट नज़र आ रहा है। थोड़ा बहुत अगर मार्केट और निकल जाता है तो हमारी बात बन जाएगी। अभी दोबारा से ग्रीन कैंडल वगैरह बनाना शुरू कर दिया मार्केट ने। चलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आराम से आ जाएगा सेलिंग। हमें तो बैठकर देखना है। ऐसी मार्केट में क्या होता है कि ना ही तो बायर को ज़्यादा पता होता है, ना ही सेलर को ज़्यादा पता होता है कि मार्केट कहाँ पर जाने वाला होता है। तो जो जहाँ पर बैठा है, जो जहाँ पे जैसी पोजीशन बना के बैठा है, वो आराम से देखता रहे, थोड़े बहुत लेवल वगैरह लगा ले कि अगर उसके नीचे जा रहा है, उसके ऊपर जा रहा है, तो अपना पोजीशन को हैंडल कर ले। तो यहाँ पे देखिए मार्केट ने अपना प्रॉफिट कम्प्लीटली कम कर दिया। कम्प्लीटली क्या, काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया। सोलह हज़ार बीस हज़ार के राउंड अपना प्रॉफिट मार्केट के अंदर नज़र आ रहा है।
तो वैसी मार्केट का हम क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते, वही कल वाला हाल है, मार्केट ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, तो पोजीशन बनाते पता नहीं मार्केट को क्या हो जाता है। तो अब मैं देखता हूँ इसका क्या करते हैं। तो यहाँ पे हम पुट का और ऐड कर लेते हैं मार्केट के अंदर, प्रॉब्लम को ख़त्म करते हैं, क्योंकि ऐसे तो बात बन नहीं पाएंगी मार्केट के अंदर। जब तक हम अपना काम नहीं करेंगे मार्केट हमें जीने नहीं देगा। तो मार्केट के अंदर क्वांटिटी इसीलिए ऐड किया क्योंकि मार्केट है साइडवेज, थोड़ा बहुत अप साइड जा रहा है, नीचे आ रहा है, और इसको आना है नीचे जिस प्रकार के मोमेंटम करा है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने क्या बनाया, एक डबल बॉटम बनाया, डबल बॉटम बनाते मार्केट यहाँ से गिरेगा। तो गिरना तो है लेकिन परेशान करना है, बस बात इतनी है। तो यहाँ पे देखते हैं अभी तक क्या हुआ है कि nifty ने भी कोई ब्रेकआउट वगैरह नहीं किया है, Bank nifty ने एक छोटा सा डबल बॉटम बनाया है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये अपना काम चल जाए। क्वांटिटी वगैरह ऐड कर लिया है, ऐड इसलिए किया कि लॉस तो यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि होगा हमारा, या फिर हम लेने वाले हैं भी नहीं। प्रॉफिट अगर बनता है तो अच्छा प्रॉफिट बना लेंगे, और अगर साइडवेज भी या दोबारा से मार्केट लो वगैरह को टेस्ट करने के लिए जाएगा तब तक अपना आराम से टारगेट वगैरह बुकिंग हो जाए। इसलिए मैंने यहाँ पे क्या किया, अपना कुछ क्वांटिटी मार्केट के अंदर और ऐड किया, और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है कि मार्केट के अंदर एवरेजिंग करने के लिए ऐड किया, ऐसा कुछ नहीं है, जस्ट थोड़ा मोमेंटम जल्दी मिल जाएगा। अगर ऊपर जाएगा तो वैसे हम ज़्यादा यहाँ पर रिस्क नहीं लेने वाले, जीरो जीरो में वैसे भी मैं एग्जिट कर दूंगा। थोड़ा बहुत तो देखिए दस बीस हज़ार रुपये बात ऊपर नीचे हो सकती है, अदरवाइज़ मैं जीरो जीरो में एग्जिट ले लूँगा अगर ऊपर चलता है। अदरवाइज़ अगर गिरेगा तो मेरा टारगेट मैं अच्छा कर सकता हूँ क्योंकि मैंने क्वांटिटी ऐड कर रखा है। तो जैसे कोई अच्छा कैंडल बनेगा तो हम एक लाख को क्रॉस कर देंगे, ठीक है। ये अपना सिंपल सा अभी के लिए प्लान रहेगा। तो चलने देते हैं, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के अराउंड अपना मार्केट के अंदर प्रॉफिट नजर आ रहा है। तो यहाँ पे अपनी पोजीशन में 95 एक लाख के आसपास प्रॉफिट नज़र आ रहा है। यही हमें चाहिए था और यही मार्केट हमें दे रहा है, लेकिन अब हमें और चाहिए, ठीक है, क्योंकि मार्केट की सिचुएशन को देख के ऐसा लग रहा है कि थोड़ा बहुत सेलिंग और आ जाएगा। तो अब हमें और क्या चाहिए, एक बड़ा टारगेट चाहिए, ठीक है। बड़ा टारगेट कैसा होगा, अब हमें वैसा ही चाहिए। दोबारा से अगर प्रॉफिट कम करा तो अब हमें एक लाख ही चाहिए, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मार्केट के अंदर बड़ा टारगेट करेंगे। यहाँ से ऐसा कुछ नहीं होने वाला। एटी टू थाउजेंड तो अगर हमने पोजीशन ऐड नहीं किया होता फिर तो हम काम चला लेते कि चलो इतना भी प्रॉफिट अच्छा है। अब हमने क्वांटिटी ऐड कर लिया ना तो अब अपना प्रॉफिट बढ़ेगा, क्योंकि फोर्टी सिक्स थाउजेंड का लेवल आसपास, तो यहाँ पे तो ब्रेकडाउन वगैरह बनेगा और बार बार मार्केट सपोर्ट ले वगैरह लेने की कोशिश करें तो हमें चाहिए बड़ा पैसा चाहिए। तो वही हम चलने देते आराम से। नाइन्टी सेवन थाउजेंड के राउंड प्रॉफिट नज़र आए। कल वाला जो काम किया था ना मार्केट ने, उसका आज हम कुछ ना कुछ करेंगे, ठीक है। तो जब आपको लगे कि मार्केट आपके अकॉर्डिंग चला है तब तो आप कुछ कर सकते हो, जब आपके अपोजिट जा रहा है तब तो आपके हाथ में कुछ नहीं होता। तो जब मार्केट हमारे अकॉर्डिंग चला है तो यहाँ पे बड़ा पैसा बनाएंगे। क्वांटिटी भी ऐड इसीलिए किया है कि बात अगर बनी तो बड़ी बन जाएगी, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे रिस्क लेकर बैठे हैं तो एक बड़ा प्रॉफिट भी बनाएंगे, ऐसी कोई बात नहीं, चलने देते आराम से। एक लाख टू थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट अपना नजर आ रहा है, आराम से देखते रहते हैं। तो यहाँ पे अपनी पोजीशन में एक लाख तेरह हज़ार के अराउंड प्रॉफिट नज़र आ रहा है।
तो अब मुझे लगता है कि एग्जिट वगैरह ले लेना चाहिए, क्योंकि जैसे ग्रीन कैंडल बनता है तो प्रॉफिट ज़्यादा कम हो जाता है, जैसे अभी आपको नज़र आ रहा है। तो मुझे लगता है कि एक लाख से ऊपर बनेगा तो अच्छी बात रहेगी। तो वैसे रिस्क लेके मैं बैठा था, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं कि मार्केट के अंदर बैठे रह नहीं सकते, लेकिन क्या हो रहा है कि कल हमारा ऑलरेडी हमने लॉस ले रखा है, तो आज ऐसी सिचुएशन में हम है नहीं कि मार्केट के अंदर रिस्क लेके बैठे रहें या फिर प्रॉफिट अगर कम भी होगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, क्योंकि फिर ज़्यादा ही दिक्कत हो जाए। अगर हम ऐसे काम करें तो फिर बात बनेगी नहीं। तो हमने मार्केट के अंदर पोजिशन क्यों बनाया था? देखिए शुरुआत में हमें क्या नजर आता है कि मार्केट के अंदर हमें गैप मिला है। गैप के कारण क्या था कि यहाँ पे अपर साइड डायरेक्ट एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं थे। क्यों नहीं थे? क्योंकि मार्केट के अंदर देखिए यहाँ पे जो सेलिंग हुआ, सेलिंग होने के बाद आप अगर ये रिट्रेसमेंट वगैरह को देखोगे तो लगभग आपको सेवन एट परसेंट के आसपास रिट्रेसमेंट देखने को मिले, लगभग आप कह लीजिए अस्सी परसेंट के आसपास रिट्रेसमेंट हो चुका है। तो अगर किसी ने यहाँ पे पोजिशन बनाया, मान लेते किसी ने भी बनाया, उसका अगर 80 परसेंट अगर प्रॉफिट कम हो जाता है तो फिर वो क्या करेगा, एग्जिट लेगा। और अगर किसी ने यहाँ पे पुट बाय किया होगा तो उससे तो मे बी लॉस वगैरह भी मार्केट ने दिखा दिया होगा। तो ऐसी सिचुएशन को देखते हुए यहाँ पे मैं नजर आया कि मार्केट में अपर साइड कोई भी एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं है। डाउन साइड में हमें क्या नजर आया कि मार्केट ने यहाँ से अपसाइड मोमेंटम किया, यहाँ पे मार्केट के अंदर बायर बैठे होंगे और मार्केट ने क्लोज कहाँ पे किया, एग्जैक्टली जहाँ पे किया मार्केट सपोर्ट वगैरह के आसपास क्लोजिंग किया। तो जैसे ही सपोर्ट वगैरह के आसपास क्लोजिंग देता है तो यहाँ पे बायर मार्केट के अंदर आने की कोशिश करते हैं। इसलिए मार्केट के अंदर क्या हो सकता है, गैप अप केस में अपर साइड डायरेक्ट एसएल नहीं है, लेकिन मार्केट में यहाँ पे जो बायर बैठे इनको वार्निंग देने के लिए, इनको डराने के लिए, इनको एग्जिट करवाने के लिए मार्केट क्या कर सकता है, डाउनफॉल कर सकता है। और जैसे ही सेलिंग आना शुरू हुआ तो हमें लगा कि जो हम सोच रहे हैं वैसा ही कुछ मार्केट करने वाला है, इसलिए मार्केट के अंदर हमने सेलिंग साइड का ट्रेड बनाया। मार्केट ने अच्छा मोमेंटम किया, अच्छा प्रॉफिट में चल रहे थे, लेकिन अचानक से मार्केट ने रिट्रेसमेंट कर दिया, एक यहाँ पे डबल बॉटम बनाने की कोशिश किया। जैसे डबल बॉटम बनाया कि कहीं ना कहीं हमें समझ में आ गई मार्केट यहाँ पे क्या करना चाहता है कि मार्केट यहाँ पे डबल बॉटम बनाकर बायर को ट्रैप करना चाहता है। जैसे दूसरे लोगों ने बाय किया वो मार्केट ने फिर से उनको ट्रैप कर दिया और हमने यहाँ पे क्या कर दिया, अपना कुछ क्वांटिटी ऐड कर दिया। हालांकि ये रिस्क रहता है, ऐसी कोई बात नहीं होती कि रिस्क नहीं रहता। काफ़ी बार ये पैटर्न वगैरह काम कर लेते हैं, जैसे यहाँ पे मार्केट ने कितना सेलिंग हो उसके बाद एक डबल या डबल बॉटम बनाया, उसके बाद मार्केट ने अच्छा काम किया, काफ़ी बार कर भी देता है। लेकिन यहाँ पे हम रिस्क कहाँ पर लेके बैठे थे, पुट में लेके बैठे थे और यहाँ पे नजर भी आ रहा था कि मार्केट सेलिंग में जा सकता है, इसलिए हमने जैसे ही काम किया हमें अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट नजर आ रहा था, यहाँ पे भी अच्छा प्रॉफिट नजर आ रहा था, लेकिन दोबारा से मार्केट में अगर ग्रीन कैंडल बन रहे हैं और अगर हमारा टारगेट मिल चुका है और हमने ऑलरेडी एक लॉस देख चुके हैं तो दोबारा से ऐसा रिस्क नहीं ले सकते, हमें अच्छा टारगेट के अकॉर्डिंग एग्जिट ले लेना चाहिए। लालच करने को किया जा सकता है, लेकिन अभी हम मैं ऐसी सिचुएशन में नहीं हूँ। अगर आप ऐसे सिचुएशन में मैं भी बैठे रह सकते हो या फिर थोड़ा बहुत अपना जो भी ट्रेलिंग वगैरह करना होता है, ट्रेलिंग वगैरह मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता, ट्रेलिंग मेरे लिए काम नहीं करता, क्योंकि ट्रेलिंग में क्या होता है वहीं पे एग्जिट होता है, जहाँ पे आप ट्रेल करो वहीं पे एग्जिट होगा, अदरवाइज मार्केट ज़्यादा कुछ देता नहीं आपको, क्योंकि इतना ऊपर नीचे कर देता है, आपको तो लगाना ही पड़ता है कि मैं यहाँ पे एग्जिट करूँगा या नहीं करूँगा। बस मैं ऐसे ही सोच कर काम करता हूँ। तो हमने पोर्शन कब बनाया था, नौ बजकर उन्नीस मिनट के राउंड पोर्शन बनाया था, दस बजकर दो मिनट के राउंड हमने सभी पोर्शन को मार्केट में काम का अपना पोर्शन काट दिया। अच्छा काम हुआ, bank nifty ने भी अच्छा काम किया, nifty भी ने भी थोड़ा बहुत अच्छा ही काम किया है सेलिंग वगैरह, और हमने भी अच्छा काम किया, सबने अच्छा काम किया, आपने भी अच्छा काम किया। धन्यवाद।